हाय गाइस, वेलकम बैक. तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के सीरीज का छठा वीडियो है, जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे बी डबल ई के बारे में, बेसिक electrical engineering के बारे में। देखो, बेसिक electrical engineering के बारे में कुछ बताता हूँ। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आसानी से समझ में आता है और इसमें जो है लिमिटेड टॉपिक से जनरली क्वेश्चन आते हैं। ओके, तो अगर आप जो भी मैं मॉड्यूल दे रहा हूँ, अगर इसको आप कंप्लीट कर लेते हो तो आराम से आपका कुछ नहीं तो 80 प्लस मार्क्स आएगा। ओके, अ, क्योंकि मैं भी इसी बेसिस पे चला था तो मेरा भी आया है, ठीक है। तो आइए देखते हैं हम लोग कि हाँ इसमें पढ़ना क्या है और क्या क्या करना है। और इसमें मैं एक और एक्स्ट्रा चीज़ ऐड कर रहा हूँ, स्टार मार्क। जो भी चीज़ में मैं स्टार मार्क किया हूँ उसको समझ लो कि लकीर है, लक्ष्मण रेखा, उसको पढ़ना है तो पढ़ना है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट।
ये रहा आपका basic electrical engineering B double E okay ये जनरली सिविल के लिए है और मैकेनिकल के लिए है, ठीक है। और वही अगर आप अपोजिट अपोजिट चले जाते हो सेकंड सेमेस्टर में तो इसी के लिए हो जाता है और ट्रिपल ई के लिए हो जाता है। ओके, कुछ है नहीं, लेकिन अभी फ़िलहाल आप लोग फर्स्ट सेम पे फोकस करो। तो देखते हैं कि बी डबल ई में क्या पढ़ना है। देखो बी डबल ई बहुत आसान सब्जेक्ट है, मैं पहले ही बोला हूँ, इसमें आराम से आप सेवेंटी प्लस और एटी प्लस स्कोर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि इसमें लिमिटेड टॉपिक रहता है। तो आइए देखते हैं। तो देखो सबसे पहला जो ये मॉड्यूल है वो है DC Circuit, जो आप लोगों में दिया हुआ था। ये मैं पूरा पूरा स्टार मार्क किया हूँ। क्यों? क्योंकि भाई ये चारों में से कुछ भी पूछ सकता है, पूछना तय है, लेकिन ये चार में से एक पूछेगा जरूर। अब देखो क्या है चार, ये नेटवर्क थ्योरम, ये आप पढ़े होगे, Thevenin theorem, superposition theorem, Norton theorem और मैक्सिमम पावर थ्योरम। ये आप पढ़ लोगे तो चौदह नंबर आपका है भाई, चौदह नंबर लिखा हुआ है, कोई नहीं लेगा। और चौदह नंबर का ऑब्जेक्टिव आता है तो चौदह चौदह अट्ठाईस पास तो आप लोग ऐसे ही कर जाओगे, ऑब्जेक्टिव तो आराम से बना सकते हो, ठीक है। तो आप आराम से अट्ठाईस नंबर इसमें ला सकते हो, लेकिन इसमें पास नहीं कराना भाई, इसमें तो सब कम से कम अस्सी प्लस स्कोर करना है, क्योंकि ये बहुत आसान सब्जेक्ट होता है। हाँ, इसमें जो पिछले बार से थोड़ा सा एक ऐड किया वो आरसी सर्किट का time independent. Okay, time independent बोल दिया कि हाँ टाइम इंडिपेंडेंट वाला भी पढ़ लेना, क्योंकि पिछले बार सात नंबर का क्वेश्चन पढ़ पूछ लिया था, तो मैं बोल रहा हूँ कि आप पढ़ लेना सही रहेगा आपके लिए। ओके, लेकिन बाकी ये चीज़ मत भूलना, थेवेनिन, सुपरपोजिशन, नॉर्थन और मैक्सिमम पावर थ्योरम, इसका थ्योरी पूछ सकता है, प्रूफ पूछ सकता है और इससे क्वेश्चन पूछ सकता है। ये तीनों चीज़ कंप्लीट कर लेना। और हाँ, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर नहीं, अगर आपको लगता है कि हाँ कहीं और से नहीं पढ़ेंगे तो मेरा भी पढ़ाया हुआ है DC Circuit, आप जाके प्लेलिस्ट चेक करते हो, कर, कर सकते हो, ठीक है ना। वहाँ पे अगर आपको समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं, आप पढ़ लीजिए। ये रहा आपका AC Circuit, सॉरी यहाँ पे आपका शायद वही नीचे चला गया। देखो ये आपका AC Circuit है, इसमें देख लो भाई स्टार मार्क मैं बहुत में किया हूँ क्योंकि इसमें पूछ देता है। देखो अब कोई भी क्वेश्चन उठाए, अगर उठा के देख लो, आप किसी भी उठ लो, अगर एसी का सर्किट है और उसमें ना पूछ दे, इसमें से तीनों में से कोई एक तो नाम बदल देना, पूछ देगा कि हाँ पीक वैल्यू निकालो, आर एम एस निकालो, एवरेज वैल्यू निकालो, ये तो धड़ल्ले से पूछता है भाई, समझ जाओ कि हाँ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कैसे भी करके कंप्लीट करो, लेकिन कंप्लीट करो। और ये ट्वेल्थ का टॉपिक है तो इसके लिए मैं ज़्यादा फोर्स नहीं करूँगा। Impedance of series and parallel circuit, ये आप बचपन से ही पढ़ते जा रहे हो, ठीक है ना। और ये आपका उसी का फेजर डायग्राम, बनाना रहता है। लेकिन आप फेजर डायग्राम में इसलिए स्टार मार्क कर दिया हूँ क्योंकि पूछ लेता है कि हाँ इसका फेजर डायग्राम बनाओ आर एल सी का या फिर आर का आर एल का। तो इसी तरह से आपका भी है, ठीक है ना, ये पढ़ लेना आपके लिए सही हो जाएगा। अब आगे आते हैं, ये थोड़ा सा पूछ लेता है, अगर आप पढ़ोगे तो थोड़ा समझ में आएगा आपको कि ये क्या होता है, apparent power, power factor, power triangle क्या होता है, पावर ट्रायंगल होगा, ठीक है ना, वो वहाँ से आपको फैक्टर भी निकालने के लिए बोल देता है। तो ये सब चीज़ आपके लिए सही रहेगा, पावर फैक्टर निकालने के लिए बोल देगा। तो या ये कम से कम टॉपिक हो सके तो कंप्लीट कर लेना, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछता है कभी कभार। लेकिन जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है वो R L, R L C के कॉम्बिनेशन से पूछता है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछ लेता है आर एल सी से। तो ये थोड़ा ज़्यादा फोर्स का मतलब देखना कि हाँ इस पर ज़्यादा फोर्स दें हम लोग। ये कम दो ना, time phase sorry three phase balance वाला स्टार टू डेल्टा कनेक्शन, ये सही रहता है, लेकिन कभी कभार पूछता है कभी नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी पढ़ लेना, क्या पता पूछ दे। ओके, तो इसमें आपको पीक वैल्यू, आर एम एस और एवरेज वैल्यू पढ़ लेना ध्यान से, फेजर डायग्राम पढ़ लेना आर एल सी का ध्यान से, और यहाँ पे अपेरेंट पावर ये सब देख लेना, अपेरेंट पावर हो जाए, हो गया, पावर फैक्टर हो गया, पावर ट्रेंगल हो गया, फिर से आर एल AC circuit पढ़ लेना, ठीक है, आपके लिए सही होगा। थ्री फेज बैलेंस भी पढ़ लेना, स्टार टू डेल्टा कनेक्शन आपके लिए सही हो जाएगा। ये अगर पढ़ ले तो बोलना ये लिमिटेड टॉपिक है, ये पूछ देता है यहाँ से, ठीक है ना। इतना कंप्लीट कर लिया आराम से आपका कुछ नहीं तो यहाँ से भी आपको चौदह नंबर आ जाएगा। तो चौदह चौदह अट्ठाईस चौदह बयालीस नंबर ऐसे ही हो गया। अब आ गया मैग्नेटिक सर्किट, ये इसमें पढ़ लेना बस, ज़्यादा नहीं। सीरीज और पैरेलल मैग्नेटिक सर्किट ये भी उसी तरह से है जैसे रेजिस्टेंस काम करता है उसी तरह से ये भी है, लेकिन इसमें थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, वो आप पढ़ोगे तो पता चल जाएगा। सीरीज और पैरेलल मैग्नेटिक सर्किट के बारे में पढ़ लेना आपके लिए सही हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें मैं स्टार मार्क नहीं करूँगा, कोई पूछता है कभी नहीं पूछता। लेकिन हाँ ट्रांसफार्मर भाई रख लो, सॉरी यहाँ पे तो ये यहाँ आ गए हम लोग, यहाँ नहीं आना हम लोगों को, यहाँ आना। ट्रांसफार्मर ये धर लो, पूछना ही पूछता है, बी एच कर्व कहीं से भी पूछ लेगा। लॉसेस इन ट्रांसफार्मर एफिशिएंसी ये आपसे पूछ लेगा धड़ल्ले से। मतलब होता है ना कि मोह माया दया कि हाँ भाई बेचारा पढ़ा लिखा नहीं होगा, ऑनलाइन एग्जाम नहीं भाई वो सब कुछ नहीं, पूछ लेगा धड़ल्ले से। हाँ इसमें तुमको लॉसेस इन ट्रांसफार्मर थोड़ा ज़्यादा पूछ लेता है, ये पढ़ लेना, लॉसेस इन ट्रांसफार्मर ज़्यादा पूछ लेता है, और थोड़ा सा ऑटो नहीं, लेकिन हाँ थ्री फेज ट्रांसफार्मर थोड़ा पूछ लेता है। देखो मैं यहाँ पर नीचे लाइन भी बनाया हूँ, थ्री फेज ट्रांसफार्मर पढ़ लोगे तो आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। अब आगे आते हैं, ये रहा, ये बस जानते हो, ये इसका मैं कुछ मॉड्यूल का नाम नहीं दूंगा, ये बस जाना गूगल पे सर्च करना, आराम से मिल जाएगा। बस आज मैं तो बोलूँगा कि सबसे पहले इसी को कंप्लीट करो, इससे आपको कुछ नहीं तो सात से चौदह नंबर पूछता है, ठीक है ना, लेकिन बहुत आसान पूछता है। सबसे पहले इसी को कंप्लीट करो, ठीक है, ये सबसे आसान है, ज़्यादा नहीं लगेगा, एक से दो दिन लगेगा और ये कंप्लीट कर लोगे। और इसमें भी मैंने स्टार मार्क किसमें किसमें किया है, एम सी बी पढ़ लेना, जो आपके घर में लगा हुआ रहता है एम सी बी जो गिर जाता है उठ जाता है वो वाला, एम, एम सी सी बी पढ़ लेना और अर्थिंग पढ़ लेना, ये काफ़ी अच्छा है आपके लिए, ठीक है। अगर ये पढ़ लिए तो आपके लिए काफ़ी बेस्ट होगा। और हाँ थोड़ा सा अगर आप बारहवां वाला याद करो तो टाइप ऑफ बैटरी और इसका कैरेक्टरिस्टिक पढ़ लेना, सही रहेगा, ठीक है। और इससे ज़्यादा कुछ पूछता है नहीं, ठीक है ना।
तो इतना कर लोगे तो आराम से आपका बी डब्ल्यू निकल जाएगा और एट्टी प्लस आएगा सर, इतना याद रखो, क्योंकि मैं खुद इस पर कायम रहा हूँ तो इसलिए हमको मैं मेरे को पता है, ठीक है। और यार तुम लोग भी तो कर सकते हो, तुम लोगों के पास तो और भी, हम लोग से ज़्यादा टैलेंटेड तुम लोग हो यार, तुम लोग आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और कोई दिक्कत नहीं है, आराम से इसी को कंप्लीट करो। इसी तरह से आपके लिए वीडियो, और हाँ लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो यार, सही बता रहा हूँ, इतना मेहनत करके बनाता हूँ और ऊपर से देखता हूँ कि हाँ ना लाइक हो रहा ना शेयर हो रहा कुछ, तो बहुत गंदा वाला होता है, मन करता है कि नहीं बनाए, लेकिन फिर सोचते हैं कि नहीं अपना ही कुछ लोग है जो देखता है तो उसके लिए मैं बना देता हूँ। अगर तुम लोग भी अगर वैसे करोगे तो फिर हम भी इतना मेहनत करते हैं और मूड ऑफ हो जाता है, तो फिर समझो। ओके चलो थैंक यू सो मच, वैसे काफ़ी सपोर्ट करते हो आप लोग भी। चलो बाय, ख्याल रखना।